पांसो वर्सों के लंबे इंतजार को समाप्त करते हुए मर्यादा प्रसुत्तम पगवान स्री राम को एक बार फिर से उनके भव्य मंदिर में दिराजमान कराने का एक दिब्ब्य आयूजन होगा आज हमें सवभाग्य मिला है कि हम भगवान राम का वव्यतम मंदिर बनता देख पा रहें एक नई अयूध्या एक भव्य अयूध्या का दर्शन देश और दुनिया को देखने को मिलेगा जो है अजुध्या बाक्षियों का भी एक कहना है कि जब तरश्टी इमानदार होते तो काम सुरू हो चुका होता प्रधान मंत्री जी आ रहे हैं प्रधा की मूर्ति जो है पूजा भी जोने होनी है जुध्या का सौभाग है कि जुध्या में प्रधान मंत्री जी आ रहे हैं हमने उन्हें आयोध्या 22 जन्वरी 2024 को पधार कर नए बन रहे मंदर के गर्वग्रह में भगवान राम के नूतन विग्रह की प्राणप्रतिष्ठा अपने करकमलों से करने का निविदन किया प्रधान मंत्री जी ने इसके गोशना कर दी है कि हम अजुध्या जाएंगे और राम लिल्ला के प्राणप्रतिष्ठा में समलित हो गए बारा के बीच में मंदर बन के तैयार होने को है और आयोध्या में भब दिब राम जनम्भूम के प्राणप्रतिष्ठा में देश के सस्वी प्रधान मंत्री जी रहेंगे ये जबान मनेंगे गर्व की बात है राम जनम्भूम के जी बागाए जबाए जब ये ये बात है झाल झाल झाल